कस्तूर्बा स्कूल काला माति की छात्राओं ने जेई मिंस में पर्चम लहराया है स्कूल की दस छात्राओं ने जेई मिंस में क्वालिफाइट क्या है इन बच्चियों के सपनों को पंख दिया खूटी डीसी सशी रंजन ने जिनोंने आकांक्षी जिले के लिए मिले फंड से कस्तूर्बा स्कूल में कोचिंग इंस्टिूट खोला, डीसी की ये पहल रंग लाई, और कस्तूर्बा स्कूल की दस बच्चियों ने G.M.S. में सफलता के जंडे गारे हैं अब जी अडवांस की तैयारी में जुटी चात्राइं जारकन का ओवाद प्रभावित जिला खूटी इन दिनों चर्चा में हैं अपनी बेटियों की कामियाबी के चलते खूटी की कस्तूरबा गांधी बाली का विद्याले की एक साथ दस चात्राओं ने जेई मेंस परिक्षा में सफलता प्राप्त की है जारकन के नकसल प्रभावित खूटी जिले के कालामाटी कस्तूरबा स्कूल की दस चात्राओं ने जी मेंस में सफलता हासिल की है लेकिन इन बच्चियों के सपनों को उडान दिया है खूटी के डीसी ने जिन्होंने आकांची जिला प्रोजेक्ट के तहट मिले फंड से कस्तूरवा स्कूल में कोचिंग इंस्ट्यूट खोला चारो तरफ खूटी और खूटी के इस प्रोजेक्ट की चर्चा हो रही है यही है वो स्कूल कस्तूरवा गांधी बाली का विद्याले जहां आसी बच्चियां पाती हैं, रिहाश किव्य स्कूल है, यहीं पाती हैं, हांकाशी-जिला है खुटी उपायूत शीरंजन ने बच्चियों llie केह एक कूचिंचन किया हैधा सब्सक्राइखक र हुआ है बच्चियों को पढ़ाते हैं जिनके पास सपनों की उडान है और उस उडान की ताकत है कि आज पूरे देश की निगाहें इसी स्कूल पे हैं बच्चियों ने जी मेंस में क्वालिफाई कर इतिहास रच दिया जिन दस बच्चियों ने जी मेंस में सफलता हासिल की है उनमें एक भगवान बुरसा मुंडा की परपोती सरुस्वती कुमारे भीशा में है अब आज में रहकर पेक्षा सहकर लेकिन सपने जिन्दा रखकर फुलकी डीसी के नितित में बनीव एक टीम के हाथरों परवरिश पाकर परशिक्षन पाकर ये एक दो तीन चार पांच छे बच्चियां यहां पर आप आई हमसे मिलने इन लोगों ने वो काम्याबी हासी की कभी मैंने सोचा नहीं था कि इस मुकाम तर पूंस पाऊंगी लेकिन हुआ है और बहुत पिसी है मैं कभी नहीं सोची थी कि मैं अपने सपनों को पूरा कर सकती हूँ लेकिन जो डीसी सब के दोरा सपनों के उड़ान कार्य करम को चलाया गया उसमें जोड़कर मुझे लग के कौने का व्रेशा मुंटा तुम यहां की मेडम लोग को? मेडम लोग को. जसी. मैं पांच से छे घंटा पढ़ाई करती थी. जब टाइम मिलता था उसने भी पढ़ाई करती थी. लोग का साइड में कोई बिमतलब ऐसे जे इमेंस का कौलिफाई नहीं किया उधर इस तरह से त्यारी भी नहीं होता था. तो हम लोग बिमतलब पहले ऐसे हैं कि जो जे इमेंस कौलिफाई के हैं तो मैं बहुत अपने हमें प्राउड फिल करती हूँ. हमने कभी सोचा नहीं था कि हम जे इमेंस कौलिफाई कर पाएंगे और कभी जे इमेंस का एक्जाम देंगे. हम जब यहां में गारवें क्लास में जब हमारा दाखिला हुआ तब हमें सपनों की उडान कारे करम के तहट हमें इंजिनियरिंग और नीट की त्यारी करवाई गई और हमने बहुत मन लगा के बहुत महनत से जे इमेंस कौलिफाई किया है. गरी परिवार के इन बच्चियों ने सफलता के ज़ंडेगारे हैं लेकिन इनके पीछे इनकी महनत के साथ बीसे ससी रंजन का सपना और सिच्छकों के प्रयास के अलावा स्कूल में बच्चियों को मिली सुविधाएं भी शामिले. सपनों की उरान इसी कमरे से शुरू हुई है. यही है वो बच्चियां जो कस्तूरबा गांधी बालिका विद्याले में पढ़ रही हैं और इन्हों ने ये तै किया कि इनको भी कुछ बनना है. इन्जिनियर बनना है. देश की परगती में हिसेदारी करनी है. लेहाजा खू कुछ चल रही है. और यही है वो बच्चियां. अब तो इंस्प्रेशन लेवल और बढ़ गया है. बच्चियों को भी पता चल गया है कि काम्याबी बहुत जल्द इनके भी दरवादे पर दस तक देने वाली है. चेहरे पर वो कॉन्फिडेंस है, मुस्कान है. और उमीद क किरन है कि भलोई अब तक जीवन अभाव में भीता है. लेकिन आइंदा अगर इसी तरह मेहनद जारी रही अच्छी गाइडेंस जारी रही तो काम्याबी इनके भी हिस्से में बस आने ही वाली है. मैं डॉक्टर बनने चाहती हूं. कैसी चल रही है? क्या क्या करती है? हमलो की उनके नाया कि यह कर सकते हैं. इतना मुटेवेट ही हैं कि पिशले साल क्यालीफाइ कर सकते हैं. इनजीनेर इसलिए बनना चाहती है क्योंकि जो भी ऐडिया है, जो पैंने के बात आएंगे, उन आइडियास को मैं वीजी डेवलोप में के लिए यूज करोंगी, लग में इंजिनेर बनना जाती हूं। को इंजिनेरिंग और मेडिकल की तयारी कराते हैं। स्कूल काला मार्टी में वो सारी सुधाएं मौझूद हैं। क्लास में स्मार्ट बोर्ड अच्छे और अनुभवी सिक्षक के साथ ऑनलाइन पढ़ाई के लिए कंप्यूटर लैब। क्लास में पढ़ाई के बाद कंप्यूटर लैब में ऑनलाइन क्लास की जरिये चात्राइं अपनी जानकारियां बढ़ाती है। पढ़ाई के तौर तरीके में भी काफी परिवतन हुआ है। अब सिर्फ स्टडी नहीं, सिर्फ क्लासरूम स्टडी ही नहीं। आनलाइन स्टडी भी ज़बूरी है। मेरे ठीक पीछे कंप्यूटर लैब में तीन बच्चियां ऑनलाइन स्टडी का लाब उठा रही है। आप देख रहे हैं कि अलग अलग स्क्रीन्स पे अलग अलग टीचर्स कहीं दूर दिल्ली मूंबई में बैटकर आनलाइन क्लास ले रहे हैं। और यह बच्चियां ध्यान से उस क्लास को सुन रही है। तो उसको उनलाइन कोचिंग कर रहे हैं। सेहम जो हम लोग का यह चैप्टर पढ़ाई हुआ था मैकेनिकल प्रोपर्टीज जब पोजिंस रेशियो से पढ़ाई हुआ था वो वो समग चुके थे लेकिन उसको आर्ट डीपली में जानने के लिए जितना जुरूरत था जो हम लोगा कॉम्पटीशन इव्जा में आता है वो कोचिंग वाले सर बता दिये थे। लेकिन मेरा मन की उसके आर्ट डीपली जानने का था तो मैं यहां कॉम्पटर में ओनलाइन क्लास कर रही हुए। सको और इसके सारे कॉष्चन को मैं सॉल्ब कर सकूँ। कस्तूरबा स्कूल की इन जात्राओं की सफलता काश्य सपनों की उडान पहल को दिया जा रहा है। पिशले साल इस स्कूल की तीन बच्चियों ने जबकि दो बच्चियों ने नेट क्वालिफाइ किया था। लेकिन इस साल स्कूल की अठारा बच्चियों ने इंजिनियरिंग और 49 बच्चियों ने मेडिकल की तयारी कर रही है। इनमें से दस बच्चियों ने जी मेंस में सफलता के जंडे गाड़े हैं. लास्ट इयर की बात हैं. तो यह फर्ष्ट बच्च था. इस बच्च में अठारा बच्ची ने क्या करते हैं दिया था जी मेंस का जिसमें दस बच्ची ने कौलिफाई किया और थर्टी-नाइन बच्चे भी हमारे बच्ची जो नीट कर एक जामेशन नेश्ट संडे को है उसक तयारी कंटीमिंध हमदा चल जो यह ने बच्चे मतलब अपने बच्चे मेरे खुद के बच्चे जब कोई रायंक लाते हैं जितनी खुशी हमें मिलेगी उसे जादा खुशी मिल रहे इन बच्चों के लिए क्योंकि यह बच्चे मतलब पहले दिन जब हमने देखा ना इन और एक टीचर इनके पीछे लगे हुए थे उस वज़े से लाके आज हम लोग इस तिती में हैं कि बोल सकते हैं कि हमारे इतने बच्चे क्वालिफाई किये हैं। कर दिया है कि इस आत्मा विश्वास मेहनत और लगन से हर मुकाम हासल किया जा सकता है। तुर्बा गांधी विद्याले के एक एक वैक्ती को चप्रासी से लेके शिक्षक तक को और इन तमाम बच्चों के अभी वावकों को जिन्होंने भरोसा किया अपनी बच्चियों पर और ये बच्चियों का चेहरा इस बात का गवा है कि ये प्रणा स्रोब बनेंगे ऐसी हज जारो लाखों बच्चियों के लिए और जारगन के मुकमंत्री हेमन सोरेन ने भी कल सार्वजनिक सभा में कहा है कि इन बच्चियों के आगे की पढ़ाई की दिमेदारी सरकार उठाएगी अगर ये विदेश में जाके पढ़ना चाहेंगी तो भी वेवस्ता है स्कॉलर्श के साथ में शेहनवाज अख्तर न्यूज 11 भारत रहा है और सिधर जूड़ेंगे न्यूजूम से स्योगी शेहनवाज अख्तर माई साथ मौजूद है शेहनवाज पूत के पाउं पालने में ही दिख जाते हैं और ये कर दिखाया है खूटी कस्तूरबा गांधी बालिका व उनका सपना जो था वो रंग लाई के लगवग 18 जिले उसमें है उसको अलग से फंड दिया जाता है डी सी ने उसी फंड को चनलाइज किया है कस्तूरबा गांधी विद्याले में एक कोचिंग संस्थान अस्थाबीत करके कोटा का एक नामवर संस्थान है जो वैसे तो अपनी प्रोफेशनली उसको कोचिंग कानुभव है लेकिन उन लोगों ने भी सरकार के इस पहल पर निशेटिव पर आके आगे बढ़कर के अपना योगदान दिया है और 10 से 12 शिक्षक दिये हैं वो ऐसे शिक्षक हैं जो पढ़ाई में रिजल्ट ओर्येंटिट कोचिंग में माहिर हैं जैसे कि अभी पैकेज म में अपने जो संस्थान के डारेक्टर को भी सुना उनके शिक्षक को भी सुना बच्चियों को भी सुना कामियाब बच्चियों के अनिभव भी सुने और जो शिक्षा प्रसार पनाधिकारी हैं नली जी उनको भी सुना सबका यही था कि ये काम इतना मुश्किल लग रहा शुरू में कि इन बच्चियों को पूरे खूटी दिले के यतने भी कस्तुर्बा गांधी भी दिया ले हैं उनमें से सेलेक्ट करके एक तरह से उनकी कौंसलिंग करके परखा गया कि किसके अंदर कुछ करने की चाहत है उसके बाद एक जगह जमा करके वहां पर जनरेटर भी ह खाने की भी अच्छी सुविधा है रोटी पकाने की एक मशीन भी एक एंज्यू ने दी है डी सी के इनिशेटिव पर आप समझ सकते हैं कि कोई अगर जिलाधिकारी चाहे तो अपने उस जिले को दुलहन की तरह सजा सकता है उसी का ये जिन्दा सबूत है नमूना है कि आज दस बच्चीयां ऐसी बच्चीयां है ये जिनके घर में एक शाम चुला जला है दूसरे शाम जलेगा कि नहीं इसकी कोई गारंटी नहीं है इनके मादाप भी नहीं जानते होंगे कि इन्होंने कौन सी परिक्ठा क्रेक की है ये वही परिक्षा है जेई मैंस जिसको क्रैक करने के लिए मद्यम और उच्च मद्यम वर्क के अभी भावक डिलाक डिलाक रुपया खर्च करते हैं कोटा भेजते हैं अपने बच्चों को लेकिन यहां रहके उस स्कूल के लैब में बैट करके ऑनलाइन सिक्षा प्राप्ट करके वो सब कुछ करक के डेडिकेटड टीचर की मेहनत से अधिकारियों को मैंने सुना कि दिन भर में हम चाहे कहीं भी रहें एक बार यहां पर आके रिक्षन कर जाते हैं बच्चियों से मिल जाते हैं सिक्षकों से मिल के बात कर लेते हैं और क्या कर सकता है एक प्रशाशनिक प्राधिकारी इतन बन गया है और शशी रंजन जो डी सी खूटी हैं इसके लिए बधाई के पात रहें मैं मिलके बधाई देना चाहता था लेकिन आज दिन भर मीटिंग में वैस्त रहे लेकिन फिर भी अपने इस कारक्यम के माध्यम से ऐसे विजनरी डी सी को बधाई है और बाकी जो हमारे डी और कल मुखमंत्री ने सारजनिक रूप से आका जो स्कूल आफ एक्सेलेंस के उद्गाटन में इस उपलबधी का जिक्र किया गर्व के साथ किया और ये कहा कि जो दस बच्चियां है ये इनकी आगे की पढ़ाई के लिए इनको चिंता करनी की जरूवत नहीं है ये पढ़ परतिबद्ध है तो ये सारा कुछ जो है एक अच्छे मार्दर्शन डेडिकेशन और नेकनियती से किया हुआ प्रियास है इसका नतीजा हम अभी स्क्रीन पे देख रहे थे बिलकुर शैनवाज जब क्लास्रूम में आप बच्चियों से बात कर रहे थे हमने देखा किस तर से खूटी डी सी शशी रंजन ने मेहनत की इन बच्चियों पर क्लासेज जो कोचिंग क्लासेज कराए हैं जो ये फैसिलिटी इस दिये उसी का नतीजा है कि ये बच्चियां आज ही मेंस क्वालिफाई कर चुकी हैं और एक दो नहीं बलकि दस दस बच्चियां तो ये आग मैं डी सी से मिलने गया मैंने मैसेज किया उनको कि मैं इन में से कुछ बच्चियों को इस्टूडियो ले जाना चाहता हूं और संभवता आज हम और बात कर रहे हैं हमारे कोशिश थी कि उन बच्चियों को भी स्टूडियो में बिठाते ताकि दूसरे लोग प्रे ना पात हैं इन पर टीवी पर दिखने का एक अलग प्रवाव पर सकता है यह डिस्ट्रैक्ट हो सकती है पढ़ाई से इसलिए अभी इनका इनका पूरा मनो भाव उस उनकी पूरी के पूरी डेडिकेशन पढ़ाई में फोकस कि होना चाहिए इसलिए इनको मैं जादत नहीं दूगा कि किसी स्टोडियों में जाएं इवन कि उन्होंने ये भी का कि आप प्रेस रिपोर्टर्स का बहुत धन्यवाद कि आप लोग आ रहे हैं इस स्टोडी को कवर करने निउस 11 का उन्होंने विशेश रूप से धन्यवाद प्यारों के माद्धियम से किया और हमको यह मैसेज कि आप यह स्टोडी जरूर दिखाएं लोगों को लेकिन इन बच्चियों को हम प्रेस रिपोर्टर को आगरा करें कि डिस्टरब ना करें क्यूंकि अभी आठ दिन बाद नीट की परिक्षा है जिसे लोग डॉक्टर बनते हैं उसमें 39 बच्चियां उसमें अपियर हुई ह जो आप क्लासरूम में बैठी वी थी 39 बच्चियां ऐसी हैं जो नीट की परिक्षा देंगी चंद दिनों बाद तो हमारे बार बार जाने से कैमरा बाइट पीस टू से वो डिस्टरब होंगी तो आप समझ सकती है कि जिस डी सी के पास इतना बहुती वाइड वीजन हो और इतना जबरदस्त उसका प्लान हो आगे के लिए तो सलाम करने को दिल चाहता है इसे वैक्ति को और ये एक नया जहारखंट है कल मैं स्कूल आफ एक्सेलेंस के प्रोग्राम में गया था वहाँ भी मुझे एक अजीब शांती का एहसास हुआ घंटों इंतिदार करने के बदल रहा है जारखंट के लिए कुछ किया जा रहा है किसी सरकार किसी मुखमंत्री ने ये दर्द महसूस किया कि हाला कि मुखमंत्री के बच्चे भी नीजी इसकूल लें पड़ते हैं लेकिन उन्होंने ये महसूस किया कि एक बच्चा जो गरीब घर का है उसको भी कंप् जारखन में एक बहुत बड़ा एक माइल स्टोन सेट कर दिया है उसके बाद इन बच्चियों का भी जिक्रकल मुखमंत्री ने किया अपने कारिकरम में और ने कहा कि मुझे ये पच्छ समाचार प्राप्त हुआ है ये हर शिदा एक समाचार है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्याले जैसे सिचूट किस वज़े से चर्चा में रहते थे कभी किसी के साथ छड़कानी को लेकर कभी किसी भूक से छिपकिली खाने में गिर गई तो बीमार होने को लेकर चर्चा आती थी हम लोग ही एक खबर को बनाते थे पहली बार जारकन की इतिहास में किसी कस्तूरबा गांधी बालिका विद्याले की बच्चियों में टैलेंट है उनके अंदर भी परतिभा है कुछ करने के क्या जजबा है ये प्रूफ किया है खूटी की बच्चियों ने और ये नजीर बनाई है खूटी के डीसी ने शाशी रंजन ने अपनी पूरी टीम के साथ और मैं फिर कहूँगा कि ये नजीर जो है वो दूसरे जिलों के लिए भी नजीर बनेगी और उसको अलग-अलग लोग अपनाएंगे और देखेंगे आप ये भी समाचार सुनेंगी कि कभी ने कभी जेए का जो टॉपर है वो किसी प्राइविट इंस्चूट का नहीं कस्तुर्बा गांधी विद्याले का भी हो सकता है नीट में भी कोई बच्चा रेकॉर्ड बना सकता है ये बहुत ही खुशनमा पल था जब महां मैं कोचिंग में उन बच्चियों को पढ़ते हुए सीखते हुए देख रहा था शानवास क्या किसी के भावा को से कोई मुलाकात हो पाई वहां पर किसी से कोई बाच्चित हो पाई बहुत मौजू सवाल आपने किया आज मुझसे आपको जानकर ताजूब होगा कि इन में से आधे आधी बच्चियों के तो पिता ही नहीं है एक बच्ची जिसने जो दस बच्चियों में से एक सबसे आखिर में खड़ी थी उसके माता पिता और दोनों नहीं है भाई हैं जो आर्मी में हैं और जम्मू में पोस्टेड हैं जो डी ओ थे दिला प्रसार प्रदादिकारी वो बता रहे थे कि मैंने कई बार उनको रिक्वेस्ट किया फोन पर कि आप कम से कम उनके IIT में एडमीशन करने का एक इनिशियल फंड जो है वो जुकार लिजे लेकिन उनके तरफ से कोई जवाब वहां से नहीं आ रहा था कि वो आना चाहते हैं एडमीशन के लिए कि नहीं इन बच्चियों ने अपना कार्म कर दिया है अब समाज और एक बा कर सामने आए और उनमें से दो बच्चियों को पूरी की पूरी इंजिरिंग की पढ़ाई का ओफर दिया है खुटी जिला प्रशाशन को तो जिसका जब ऐसा होता है तो समाज में भी ऐसे लोग आ जाते हैं निकल के कि इन बच्चियों का दर्द महसूस करें आप जानकर आ चारचर साल हुमन ट्रैफिकिंग का शिकार रही हैं उनको वापस ला करके जब यहां पर पढ़ा लिखा करके मोटिवेट कर दिया गया तो आज वो मेडिकल और इंजिनिंग की कोचिंग के तैयारी कर रही हैं तो यह एक लेवल है जहां जहां फसी भी थी यह बच्चियां और आज कोशिश करके किसी जिले के डी सी ने इतना मोटिवेट किया उनको उनके लिए इतना कुछ किया कि आज समाज में मैंने पूछा कि आप किस इंजिनियर बनना चाहती हैं तो किस सेक्शन में तो बोलती है हवा यहाद उडाना चाहती हूं आप समझ सकती हैं कि सपने ह हर हालत में सपने जिन्दा रहते हैं और सबकों सपने देखने का हक है सरकार के पैसे से बहुत सारे आईएस अधिकारी क्या-क्या नहीं कर रहे हैं किस-किस तरह की रुसवाईयां अपने नाम नहीं कर रहे हैं वहीं राची में आज एक आईएस पता अधिकारी की तारीफ करते हुए मेरे पास शब्द कम पढ़ रहे हैं क्यूंकि माहौल ये है कि आईएस अधिकारी के बारे में क्या-क्या नहीं कहा जा रहा है लेकिन ऐसे भी अधिकारी हैं जो अपने ड्यूटी को इस तरह से निभा रहे हैं और एक ऐसे समाज को उपर उठा रहे हैं जिसके पास कोई उमीद कोई आशा भी नहीं बची है बारहाल अपने फिर इस कारक्यम के माध्यम से हम पूरे के पूरे खोटी जिला परसाशन और शिक्षा भी भाग खास करके शिक्षा भी भाग तो बदनाम है सरकार के पैसों को बंदरबाट करना और बच्चों को पढ़ाने से ज्यादा अपना हिसाब किताब करना लेकिन एक बार फिर ये कहावत वहाँ पर गलत साबित होती है मेरी मुलाकात सिक्षा परादिकारियों से हुई है कुछ लोगों से हुई है टीचर्स से हुई है जिनको मैंने देखा तो मुझे इस बात का हैसास हुआ कि अभी इमानदारी मौजूद है कर्तव निश्रता वर्जूद है और अपना फर्स जो उन्होंने सरकार की नौकरी करने के लिए उस बसकंद लिया था उस फर्ज का भी है और इतना एहसास है कि हम सरकार के पैसे खा रही हैं सैलरी के तोर पर तो उसके return भी हमें उसी अंदाज में देना होता है और उन्हें दिया भी है बिल्कुर बिल्कुर शैनवाज जिस तरीके से अगर बात करें खुटी के DC शशी रंजन की या गुमला के DC जिसे PM के हाथों वार्ड मिला अच्छे कामों के लिए ऐसे ऐसे भी हमारे DC है एक्जामपल्स है ज हमने कई बार नकसलवाद को लेकर के दिखाई है खुटी की खबर हमने human trafficking को लेकर के दिखाई है किस तरह अफीम की खेती होती है उसे लेकर दिखाई है लेकिन ही इस तरह की positive stories और इस तरह की positive चीज़े हो रही है यह बहुत ही अच्छी पहल है और यह goose bumps करने वाली खबर है जो पढ़कर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आपसे बात करके और इन बच्चीों को देखकर बहुत अच्छा और बहुत सुकून लग रहा है कि अब बहतर कल की शुरुआत हो रही है राज़े में आपको जानकर खुशी होगी राज़दा कि जब यह बच्चियां घर चली गई थी है अपने हमारे मैसेज देने के बाद डी सी साहब ने बच्चियों को गाड़ी भेज करके बोलवाया अपने सुदूर कोई अड़की कोई कहीं सब नकसर परवाबी च्छत्रों की बेटिय मैंने अब उन्होंने बच्चियों ने कहा कि सर आप अपना इंट्रोड़क्शन दें तो जिन्दगी में पहली बार मैंने एक टीचर की तरह उनके सवालों के जवाब दिये वो जानना चाहती थी कि नियूस कैसे बनती है ये कैमरा कैसे होता है ये आप लोग कैसे याद करत हैं यतनी बोलते हैं क्या उसकी तैयारी करते हैं मैंने बीस मिनट उनका मोटिवेशन किया उनको बताया कि आप किस तरह से अपना मन पढ़ाई में लगाएं किस किस चीज से बचें मोबाईल कितना यूज करें और कंप्यूटर पे अगर पढ़ाई का मोंका मिलता है तो वह क्या क्या देखें मैंने पहली बार यह भूमिका आदा की बच्चों से बात चित किया और मैंने तै किया है कि अगर कोई मुझसे संपर्क करे कोई शिक्षा विभाग कोई शिक्जिलाप अधिकारी मुझसे कहे तो मैं अपने दो तीन घंटे वीक में देने के लिए तयार बोला जाता है यह चीज़ें बता सकता हूं बढ़ा सकता हूं और यह एक नेक पहल है कल मैं नवीन जय सवाल से बात कर रहा था एक स्कूल ऑफ एकलेंस एवार्ट सेरिमिनी में उन्होंने भी यही कहा कि ऐसा होना चाहिए कि मैं मुझे भी एक दिन इंवाइट कर लिया जा बहुत सारी बच्चे तो बात भी ने कर पा रही थी बहुत सारी बच्चीयां बाइट दे रही थी बहुत आसानी से लेकिन कुछ बच्ची जैसे कैमरा चला अपना आइस इदर उदर मोड़ने लगती थी तो यह लयक ओफ फंफिडेंस है और ऐसी बच्चीयों को चाहिए क इसके लिए बहुत अच्छी एक कोशिश हो सकती है लगे दिवंगत जगरनात महतों से मेरी सिलसले में बात हुई थी उन्होंने कहा था कि आप पत्रकारों को चाहिए कि आप अपना नंबर दे दें सिक्षा विभाग में कि हम इस काम को करना चाहते हैं तो आपको कहीं ने कहीं आपको सिख्षा हलका सा एक क्लास्रूम बिल्कुल पहल खुद से ही करने पड़ेगी ऐसे बच्चीयों को या ऐसे बच्चों को जो confidence जिसमें develop हो ऐसे काम करने के लिए हम सभी को आगे आने की जरूरत है इन बच्चों के साथ गुलने मिलने की जरूरत है इने कुछ सिखाने की जरूरत है ताकि इनका confidence level वो बढ़ता रहे बहुत बहुत शुक्रिया आपका आशानमास तमाम जानकारियों के लिए बढ़ता है तो दिक का